ये है दैनिक प्राताकाल का डिजिटल एडिशन प्राताकाल लाइफ कॉलेज में विद्जार्थियों को कांजा सप्लाई करने वाले नशे के तीन सौधागरों को डोमबीवली की मानपड़ा पुलिस ने गरिफतार किया है वही मुख्या रोपी के तलाश अभी भी जारी है आपको बता दें कि धुलिया के आदिवासी इलाके से लाकर डोमबीवली के स्कोल कॉलेजों में कांजा सप्लाई किया जाता था पुलिस ने डोमबीवली के रहने वाले आनन शंकर देवकर के पास से 3,10,500 रुपे का गांजा जबत कर रहमल पावरा और संदीप पावरा को गिरिफतार कर लिया है वहीं नशे का मुक्ष सौधागर दिनेश पावरा फरार बताया जा रहा है इसकी तलाश में पुलिस लगी हुई है इस बारे में मानपाड़ा पुलिस स्टेशन के वरिस्त निरिक्षक शेखर बागड़े के अनुसार पुलिस को कुप्तु सूचना मिली थी उसी के आधार पर मानपाड़ा पुलिस के टीम ने शिवम होटल के पास घेराबंदी करके 20 किलो 300 क्राम गांजा बरामत किया है प्रस्तुत है प्रादरकाल लाइफ संबादाता महावीर बढ़ाला की रिपोर्ट आनपाड़ा पुलिशन के अंतरगर जो हमारे इदर होटेल शोवम उसके जो ओपन स्पेस एरिया है उदर कोई दो एक आदमी गांजा लेके आने वाला ऐसा इंफॉर्मेशन हमारे पीएसाई तार्मने और उनके टीम को मिला था उस हिसाब से उन्होंने अधर ट्रैप लगया और उसके बाद इने ट्रैप लगया कि ओव आदम्य को गिरपतार किया और उनके पास से 20 किलो और 300 ग्रैम गांजा जबत किया लेके जिब्स के मारके वैल्यू जिख जाए है अगराप इनके कौन होते थे सर, किनी उनको बेचा जाता था यह मैक्जिममम इनका ग्राप जो कॉलेज के स्टुडेंट या रिक्षा वाले इनको बेचता था और यह जो कोई ग्राप है उनको भी हम इंक्वरी में पूछताज करने वाले हैं और उनके खिलाग भी हम अगर आप ये कारिक्रम यूट्यूब पर देख रही हैं तो हमारी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फेस्बूक पर देख रही हैं तो हमारे पीच को लाइट करना ना भूले